नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। लोकसभा चुनाव के पहले चरण में आज Bihar में चार संसदीय सीटों पर चुनाव हो रहे हैं। इसमें Gaya, Nawada, Jamui और Aurangabad की सीट शामिल है, जहां मौजूदा समय में nda के पास ये सीटें हैं और इस बार भी nda इन सीटों पर अपना कब्जा बरकरार रखने को लेकर बड़े स्तर पर चुनाव प्रचार के दौरान दमखम दिखाया था। तो अब बारी है मतदाताओं की कि मतदाता किस प्रकार से वोटिंग के लिए निकले हैं। तो मतदान का इन सीटों पर अब तक क्या की क्या स्थिति है, अगर हम उस पर नज़र डालें तो सुबह सात बजे से जो मतदान की प्रक्रिया शुरू हुई है उसके बाद से लगातार आज Bihar की अगर हम बात करें तो यहाँ भीषण गर्मी पड़ रही है, तापमान 40 डिग्री से ज़्यादा है। तो ऐसे में मतदान की मौजूदा स्थिति क्या है, अगर आप उस पर नज़र डालेंगे तो Bihar में मतदान जो है वह शुरुआती घंटों के दौरान जहां काफ़ी धीमी रफ्तार से शुरू हुआ, वहीं धीरे-धीरे यानी कि जैसे-जैसे दिन चढ़ रहा है वैसे-वैसे ही मतदान की गति भी बढ़ रही है और बीस दशमलव चार दो फीसदी मतदान शुरुआती चार घंटे में Bihar में हुए हैं। यानी कि सुबह सात बजे के बाद से जो मतदान की प्रक्रिया शुरू हुई है तो पहले चार घंटे के दौरान राज्य में बीस फीसदी से ज़्यादा मतदान हो चुका है और इसमें मतदान करने में जो संसदीय क्षेत्र सबसे आगे है वह है Jamui. Jamui संसदीय सीट पर इस बार जो nda के प्रत्याशी अरुण भारती हैं और उनका मुकाबला राजद की अर्चना रविदास से माना जा रहा है, तो इस सीट पर सबसे ज़्यादा उन्नीस दशमलव तीन तीन फीसदी मतदाताओं ने मतदान किया है। वहीं अगर हम मतदान प्रतिशत में दूसरे नंबर वाली सीट की बात करें तो Nawada सीट मतदान के मामले में पहले चार घंटों में अव्वल रहा है और यहाँ सत्रह दशमलव छह पाँच फीसदी वोटिंग पहले चार घंटों में हुई है। वहीं इसके बाद की अगर हम बात करें तो Aurangabad में पंद्रह दशमलव जीरो चार फीसदी मतदान पहले चार घंटे में हुआ है, जबकि Gaya की अगर हम स्थिति की बात करें तो Gaya में पहले चार घंटों के दौरान केवल चौदह दशमलव पाँच शून्य फीसदी मतदान हुआ है। यानी कि मतदान का जो क्रम है वह भले ही दिन चढ़ने के साथ बढ़ा हो, लेकिन अलग-अलग लोकसभा सीटों पर मतदान की स्थिति काफ़ी भिन्न है। और जैसा मैंने भी आपको बताया कि जहां Jamui में सबसे ज़्यादा उन्नीस फीसदी से ज़्यादा मतदान हुए हैं, वहीं Gaya में सबसे कम चौदह दशमलव पाँच शून्य फीसदी मतदान हुए हैं। तो उन सब में अगर आप पहले घंटों की बात करेंगे तो Gaya मतदान के दौरान अव्वल था। दरअसल पहले दो घंटे का जो मतदान हुआ था उसमें Gaya में सर्वाधिक सात नौ दशमलव तीन शून्य फीसदी मतदान हुआ था और पूरे Bihar में मतदान सात दशमलव आठ आठ फीसदी हुआ था। लेकिन जैसे जैसे दिन चढ़ा वैसे ही Gaya में मतदान के प्रति कह सकते हैं जो मतदाता हैं उनकी गति धीमी पड़ गई और पहले चार घंटे के दौरान जो मतदान हुआ है उसमें तो ओवरऑल Bihar, पूरे Bihar में मतदान का प्रतिशत बीस दशमलव चार दो फीसदी है, लेकिन Gaya में यह मतदान का प्रतिशत चौदह फीसदी से ज़्यादा रहा, जबकि सबसे ज़्यादा मतदान का जो प्रतिशत है वह Jamui में है, जहां की उन्नीस फीसदी से ज़्यादा मतदान हो चुके हैं।
जैसे मैं आपको बताया कि जो मत आज चुनाव चल रहा है उसमें Gaya सीट पर जीतन राम मांझी, जो Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री हैं, उनका मुकाबला यहाँ राष्ट्रीय जनता दल के कुमार सर्वजीत से माना जा रहा है। इसी तरीके से जैसा मैंने आपको बताया कि Jamui की सीट पर आमने सामने के मुकाबले में यहाँ अरुण भारती एलजेपी रामविलास की पार्टी से उम्मीदवार हैं और उनके मुकाबले rjd की अर्चना रविदास हैं। तीसरी सीट की अगर हम बात करें तो वह Nawada है, जहां पर कि विवेक ठाकुर भारतीय जनता पार्टी की ओर से, तो यहाँ पे श्रवण कुशवाहा राष्ट्रीय जनता दल के ओर से उम्मीदवार हैं। इसके अतिरिक्त यहाँ दो निर्दलीय प्रत्याशी गुंजन सिंह और विनोद यादव, इन दोनों के नाम को लेकर के भी अलग अलग किस्म से जो मतदाता हैं उनके बीच इनके जोरदार तरीके से चुनाव प्रचार के दौरान इनकी सक्रियता देखी गई थी। और अगर हम Aurangabad की सीट की बात करें तो यहाँ सुशील कुमार भारतीय जनता पार्टी से प्रत्याशी हैं और अभय कुशवाहा से इनका राष्ट्रीय जनता दल के प्रत्याशी से मुकाबला है। Bihar में कुल अगर हम देखें तो चार सीटों पर अड़तीस प्रत्याशी चुनाव मैदान में हैं और उनकी ही किस्मत का फैसला आज ईवीएम में कैद हो रहा है। इन सब के बीच जो मतदान की स्थिति है वह दिन चढ़ने के साथ बढ़ी है, लेकिन मतदान में पर एक प्रकार से देखा जाए तो एक बड़ी परेशानी जो तेज़ धूप है, गर्मी है, उसका असर देखने को मिल रहा है और लोग धीरे धीरे घर से बाहर तो निकल रहे हैं, लेकिन तेज़ धूप और गर्मी की वजह से इन लोगों को मतदान में अलग अलग किस्म की परेशानियों का भी सामना करना पड़ रहा है। तो मतदान के हर राउंड के बाद क्या अपडेट्स आते हैं, हम आपको तमाम अपडेट्स बताएंगे। बने रहे News4Nation के साथ।